Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे suji और दही से एक बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता, वो भी मात्र एक चम्मच तेल का यूज़ करके। ये नाश्ता फटाफट से बनकर तैयार हो जाता है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होता है। इस नाश्ते को बच्चे या बड़े बहुत ही ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए चटपटी और टेस्टी नाश्ता की recipe बनाना शुरू करते हैं। चटपटी और टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे एक बाउल में एक कटोरी suji. मैं यहाँ पे मोटी वाली suji यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो अगर आपके पास बारीक वाली suji है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस suji में हम डालेंगे एक कटोरी दही। तो ध्यान रहे दही आपकी जो है बहुत ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए और एक कटोरी suji में एक कटोरी दही ही डालना है हमें। तो दोनों ही चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब दोनों ही चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएंगी तब हम इसमें पानी की क्वांटिटी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक चौथाई कप पानी का यूज़ करूँगी। बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। पानी डालने के बाद इसका हम एक पत गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए। तो इसे हम 10 मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट करने के लिए, जिससे suji जो है वो अच्छे से फूल जाए। तो 10 मिनट हो गया है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स करके देख लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पहले से थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है और suji अच्छे से फूल गई। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स। आप इसकी जगह पे रेड चिली पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आप बारीक अदरक और लहसुन भी काट कर डाल सकते हैं। और एक मीडियम साइज़ का बहुत ही बारीक कटी हुई प्याज और एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई टमाटर और बारीक कटी हुई धनिया। आप इस recipe में अपने पसंद के अनुसार कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं और जो नहीं खाते हैं उसे स्किप कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट अनुसार नमक और इन सभी चीज़ों को हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे सभी चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई हैं और हमारा जो है नाश्ते का मिक्सचर तैयार हो गया है। तब यहाँ पे हम सबसे लास्ट में डालेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप खाने वाले सोडे का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसे तीन से चार घंटे तक ऐसे रख दीजिए, उसके बाद ही आप इसे बनाइए तो जब ये अच्छे से फॉर्मेट हो जाएगा। तो ध्यान रहे बेकिंग सोडा हमें तभी डालना है जब हमें नाश्ता को बनाना हो, पहले से डालकर नहीं रखना है। तो अब हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है। अब हम चलिए फटाफट नाश्ते को बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम लेंगे तवा और तवे को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, जिससे जो हमारा नाश्ता है वो फटाफट से निकल जाएगा। तो अब हम यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे तवे को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे एक छोटे साइज़ का चम्मच और उसकी हेल्प से छोटे-छोटे मिक्सचर को उठा करके थोड़ा-थोड़ा मिक्सचर को हम तवे पे लगभग सात से आठ जगह पे डालेंगे। तो सबसे पहले हम किनारों पे डालेंगे, उसके बाद हम सेंटर पे ही डालेंगे, क्योंकि सेंटर गैस का फ्लेम है वो बहुत ही ज़्यादा लगता है और नाश्ता जो हमारा वो जल्दी बनकर तैयार हो। आप देख सकते हैं सेंटर वाला जो नाश्ता है वो बहुत ही जल्दी पक गया है। तो इनके साइडों को हम चेंज कर देंगे और उसके बाद नाश्ते को पकने देंगे दोनों ही साइडों से। तो आप देख सकते हैं दोनों ही साइडों से हमारे नाश्ते जो है बनकर तैयार हो गए हैं। तो एक एक करके हम नाश्ते को पलटते जाएंगे और दोनों ही साइडों से इसे सेक लेंगे। तो बहुत ही कम तेलों से बनकर हमारा ये टेस्टी सा चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार हो जा हो जाता है। तो साइडों को चेंज करने के बाद ऊपर से हम एक बार फिर से थोड़ा सा ऑयल ग्रेस कर लेंगे और नाश्ते को तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है और जो बाकी बचा हुआ मिक्सचर उसी तरह से हम बाकी नाश्ते भी तैयार कर लेंगे। तो ध्यान रहे जब हम इन नाश्ते को डालेंगे तो फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए, उसके बाद हम लो को, उसके बाद हम फ्लेम को मीडियम करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा सारा नाश्ता यहाँ पे बनकर तैयार हो गया है, जो देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, तैयार है हमारा suji और दही से बना फटाफट से बनने वाला बहुत ही चटपटा और टेस्टी नाश्ता। ये चटपटा होने के साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी है। इसे आप एज अ स्नैक भी खा सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन बॉक्स या लंच बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हैं, तो बच्चे भी बहुत ही प्यार से खाना इसे पसंद करेंगे। तो ये चटपटा सा और टेस्टी सा नाश्ता आपको कैसा लगा कमेंट करना ना भूलें और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई recipe में, तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for WaTchiNg.